Hello friends, मैं chandan bhargav the vande matram academy gwalior में आपका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। तो आज हम आपके लिए लाए हैं 3 अप्रैल 2021 की currentaffair, जिसमें हम डेली की तरह स्टैटिक जीके भी कवर करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। हाल ही में रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र काफ़ी चर्चित में रहा है, तो ये कहाँ पर है? बांग्लादेश में स्थित है। कौन? रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र। ठीक, चर्चित में क्यों है? क्योंकि हाल ही में जो भारत के पीएम है नरेंद्र मोदी बांग्लादेश यात्रा पर गए थे, तो वहां पर उन्होंने 5 समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसमें रूपपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र काफ़ी चर्चा में रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव यानी कि पीएलआई स्कीम को मंजूरी दे दी है। तो पीएलआई स्कीम कब शुरू हुई थी? तो ये हुई थी मार्च 2020 में। इस स्कीम का मुख्य उद्देश्य है भारत में उत्पादन को बढ़ावा देना, यानी कि आयात में कमी, यानी कि हम जो प्रोडक्ट है वो विदेशों से कम खरीदेंगे जबकि हम उत्पादन को बढ़ावा देंगे, घरेलू उत्पादन में वृद्धि होगी। पीएलआई की फुल फॉर्म याद रखना है आपको, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। अब क्वेश्चन आता है कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग का अर्थ क्या है। यह एक विभाग है जिस जैसे कि हम कहते हैं टमाटर से सॉस बनाना या मतलब किसी खाद्य का संस्करण करना ही खाद्य प्रसंस्करण उद्योग होता है। ठीक, इसमें जो भारत सरकार ने इन्वेस्ट किया है वो है 10,900 करोड़ रुपए की मंजूरी मिल चुकी है। स्टैटिक जीके में संपदा योजना किससे संबंधित है? तो यह खाद्य प्रसंस्करण उद्योग से संबंधित है। जबकि मित्र योजना किससे संबंधित है? ये कपड़ा उद्योग से संबंधित है। और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग के जो मंत्री हैं वो कौन हैं? नरेंद्र सिंह तोमर, जो साथ ही कृषि मंत्री भी हैं। नेक्स्ट, हाल ही में जो बाइडेन, जो अमेरिका के 46वें राष्ट्रपति हैं, इन्होंने किस भारतीय अमेरिका महिला को फेडरल जज के रूप में मनोनीत करने की घोषणा की है? तो उनका नाम है रूपा रंगा पुट्टा गुंता। कौन? रूपा रंगा पुट्टा गुंता, ये इनका नाम है। यदि ये यदि ये फर्स्ट, फेडरल जज बन जाती हैं तो ये फर्स्ट एशियाई अमेरिकी महिला होंगी जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया की पहली जज बनेंगी। नेक्स्ट, हाल ही में स्वदेशी रूप से विकसित प्रशिक्षक विमान बनाया गया है, वो है हंस न्यू जनरेशन, जिसका निर्माण किस कंपनी ने किया है? एन ए एल ने, जिसकी फुल फॉर्म आपको याद रखनी है नेशनल एरोस्पेस लिमिटेड, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। तो हंस न्यू जनरेशन का जो निर्माण है वो किसने किया है? एन ए एल ने, जो स्वदेशी रूप से विकसित प्रशिक्षक विमान है। नेक्स्ट, हाल ही में मछली की एक प्रजाति मिली है जिसका नाम है सिस्टुरा हिरण्यकेशी, जो महाराष्ट्र में मिली है। हाल ही में 2 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस भी मनाया गया और 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस भी मनाया जाता है। हाल ही में किस झील को आर्द्र भूमि घोषित किया गया है? तो वो कौन सी झील है? डल झील। नेक्स्ट, हाल ही में चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा देने वाला पहला राज्य कौन बना है? राजस्थान, जिसने स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत प्रत्येक परिवार को स्वास्थ्य बीमा देने की बात कही है। राजस्थान के जो सीएम हैं वो हैं अशोक गहलोत और गवर्नर हैं कलराज मिश्र। नेक्स्ट, केंद्र सरकार ने सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की है चौदह अप्रैल को। क्यों? क्योंकि चौदह अप्रैल को अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। इस दिन सरकार ने सार्वजनिक अवकाश की घोषणा की है। हाल ही में फाइनेंशियल ईयर्स 2022 के लिए यूनेस्केप ने भारत की जीडीपी वृद्धि का अनुमान लगाया है जीरो सेवन प्रतिशत। अब क्वेश्चन आता है कि यूनेस्केप की फुल फॉर्म क्या है? United Nation Economic and Social Commission for Asian and the Pacific. Next, हाल ही में पश्चिमी घाट के अनुसंधान दल ने किस जीव की नई प्रजाति की खोज की है? किसकी की है? तितली की। नेक्स्ट, हाल ही में ओएनजीसी का अतिरिक्त सीएमडी किसको नियुक्त किया गया है? सुभाष कुमार जी को। हाल ही में तीसरे लॉकडाउन की घोषणा किस देश ने की है? तो किसने की है? फ्रांस ने, जिसकी राजधानी पेरिस है। डब्ल्यू ई एफ यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के जेंडर गैप सूचकांक 2021 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो वो रहा है आइसलैंड, जबकि भारत 140वें स्थान पर रहा है। तो आज की हमारी ये currentaffair कंप्लीट होती है।
आशा है कि आपको ये currentaffair काफ़ी बेहद पसंद आएगी और आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए और the Vande Matram academy Gwalior को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।